प्रॉब्लम से सल्यूशन ता, आश्कृता, नो यूर फेट अब आप माता गौरी की पूजा करेंगे अस्टमी तिथी को तो कुछ विशेश मंत्र जान लीजिए, उसका प्रियोग कैसे होगा ये भी जान लीजिए पहला मंत्र है ओम हरीं गौर्ये नमाहा ये मंत्र माता गौरी का सामान्य मंत्र है कोई भी इसको जब सकता है दूसरा जो मंत्र है वो बालिकाओं के शीगर विवा का मंत्र है मंत्र देखे स्क्रीन पर मंत्र है हे गौरी शंकर अरधांगी हे गौरी शंकर अरधांगी यथा त्वाम शंकर प्रिया तथा माम कुरुकल न्याणी कांत कांता सुदुर लभाम ये मंत्र आप पढ़ेंगी अगर आप बालिका हैं, कन्या हैं, विवार नहीं हो पारा है तो ये मंत्र अश्टमी तिथी की रात को पढ़ियेगा माता महा गौरी के सामने बैट करके और प्राथना करियेगा कि आपका विवा जल्दी से जल्दी हो जाए अश्टमी की मध्यरात्री को पढ़ियेगा और मंत्र का जब करिएगा रूद्राक्ष की माला से या लाल चंदन की माला से आपकी शीगर विवा की जो मनो कामना है तो निश्चित रूट से पूरी हो जाएगी इस आड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सल्यूशन ढूरना आसान प्रॉब्लम्स से सल्यूशन तर अल्टर तर नो यूर फेट देखे माता महागौरी का संबंध जोतिश में माना जाता है शुक्र के साथ शुक्र का मतलब होता है वैभव, happiness तो जीवन में अगर आपको सुक चाहिए, आनन्द चाहिए, वैभव चाहिए, संबंध प्रोस्पेरिटी चाहिए तो इसके लिए भी माता महागौरी की पूजा की जाती है और इसके लिए आप माता महागौरी की पूजा करके अगर उनसे प्राथना करें तो आपकी कुंडली का शुक्र बहतर होगा और आपको संपन्नता की प्राप्ति होगी और जब आप संपन्नता के लिए prosperity के लिए अच्छे जीवन के लिए माता महागौरी की पूजा करते हैं तो उसके लिए माता को चांदी की एक chain या चांदी का एक सिक्का अरपित करके उनकी पूजा करियेगा ओम, हरीं, गौरिये, नमह इस मंतर के साथ और पूजा करने के बाद उस चांदी के सिक्के को या चांदी की chain को अपने गले में धारन कर लीजेगा ऐसा करने से ये होगा कि निश्चित निश्चित रूप से आपके जीवन में संपन्नता और समरिद्धी भी आएगी और शुक्र संबंधी जो बाधाएं हैं वो बाधाएं दूर हो जाएंगी देखिए माता महागौरी का संबंध शुक्र के साथ होता है और शुक्र को कहते हैं कलत्र कारक, फेमिली लाइफ का मालिक तो आप पुरुष हो या इस्त्री हो अगर आपके वैवाहिक जीवन में दिक्कते आ रही है अगर आपके वैवाहिक जीवन में समस्या आ रही है तो माता महागौरी की पूजा से आप वैवाहिक जीवन की समस्या को दूर कर सकते हैं या दूर कर सकती हैं अश्टमी तिथी की रात के समय माता महागौरी की पूजा करिए और माता महागौरी की पूजा में उनके एक विशेश मंत्र का जब करिए वो मंत्र होगा ओम गौरी शंकराय नमहा ओम गौरी शंकराय नमहा इस मंत्र से आप माता महागौरी की पूजा करिएगा और उनके लिए शीग्र विवा की प्रातना करिएगा निश्चित रूप से आपको लाब होगा तो अगर आपके वैवाहिक जीवन में दिक्कत है तो नवरात्री की अश्टमी तिथी से आप ओम गौरी शंकराय नमहा इस मंत्र का जब शुरू करिए और इस मंत्र को लंबे समय तक आगे भी दो-चार महीने तक पढ़िएगा आपके वैवाहिक जीवन के बाधाएं दू आपको मिलेगा भविश्य से जुड़े हर सवाल का जवाब डाउनलोड कीजिए एस्टु तक एप और चिटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रॉलोजर से